है कि है लो बच्चों पांची बोड़ प्रिक्षा दोजाएंश के लिए कख्षा 5 की हिंदी का पेपर और यह पेपर आपके 15 अप्रेल को होने वाला है तो इसके लिए के मॉडल पेपर आपके सामने हैं आपको इसको अच्छी प्रकार से समझना है ताकि आपके जो आफ्षक हैं तो सदाचारी बनने के लिए आपको इमानदार होना जरूरी है बगईनी निवेजिता महिला थी यह कहां की महिला थी तो यह विदेशी महिला थी तो इसका उत्र आपके विदेशी अगला प्रस्तन हैं बारत की पश्च्चिम सिमा का सजग प्रहरी किसको का ज जाता है और जैसल मेर में कौन सा किला है जैसल मेर में सोनार का किला है सोनार का किला है जो जैसल मेर में स्थीध हैं एक प्रस्णा का उतर आप कमेंड करेंगे कि जी लोग की नगरी किसको का जाता है जी लोग की नगरी किसे कहा जाता है इसका उतर मुझे कमेंड करके बतान और चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो भी जो सब्सक्राइब को बटन ना रहे हैं इसकô अने में उसका भी लिंक नीचे description box में दे रखा हैं बाद में इसको जोइन कर लेना फिर आपके एगला प्रस्ता है उदेश सिंग की देख बाल कौन करती थी तो उदेश सिंग की देख बाल पन्ना दाए करती थी ठीक है इन्होंने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर में अजियो मेंवाड की महाना बने थे बाद में कुमर उदेश सिंग को जो बचाया था उस समय अगला प्रस्ता है सरदार परेल को हम लोव पुरुच के नाम से जाना जाता है फिर आपके अगला प्रस्ता है कि बालग अंतिम दिन मजदूरी करने को क्यों विवस हुआ तो वालग अंतिम दिन मजदूरी करने के लिए इसलिए विवस हुआ क्योंकि अंतिम दिन पर गर में नहीं तो उनकी मात थी और नहीं बहन थी जो उसको पैसे दे सके इसलिए अंतिता उसे जो मजदूरी करने को विवस होना पड़ा था फिर आपके एकला मैंसे किशी का भी नहीं हूँ और हाँ ये दुनों मेरे अविश्य हैं लेकिन मैं कि दोनों मैंसे में किशी का नहीं हूँ सात W प्रसनों के आटवा प्रसन देखो देवताओं ने लड़ू खाने की समश्या कैसे सुल जाए तो देवता तो बुद्धिवान थे समझदार थे तो वह एक दूसरे को जो दिमाग से काम लिया और एक दूसरे के सामने बैठ गए और अपने विवेक से दूसरे को समानपुरों के लड़ू खिलाने लगे थे अगला प्रसने फिर आपके गद्यान साइगा इसको पढ़ना है दादा जी कहने लगे बूरी बात गहे गंदगी बूरी बात है गंदगी अच्छी बात है सफाई गंदगी भी महिर लाती हैं सफाई हमें बचाती हैं बच्चों ने खुशी और अनुक की और देखा तब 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 तक वे जो हाथ पाउं दोकर आ बेटें दादा जी ने शाबाशी दी और बोले साब सफाई रखो भाई अच्छी तबीद हो इसके लिए साब सुचरना और वातावरण को भी साब सुचरना जरूरी है तंदू प्रिमस्त हो तो हमें सब आज पास जो गंदगी नहीं रखने चाहिए साब सफाई रखने चाहिए ताकि जो में हर काम जो असानी से हो जाए अब आपको यह पढ़ने के बाद में एक प्रस्त पोछेंगे कि दादा जी ने गंदगी के उसे में क्या बताया तो देखो दादा जी ने गंदगी उसे मे प्रमु कारण क्या है तो बीमारी का प्रमु कारण क्या है गंदगी है बीमारी का प्रमु कारण गंदगी है तीसरा प्रसने तंदुरुस्त होने के क्या क्या फाइदे है तो तंदुरुस्त होने के हमें कौन-कौन से फाइदे सब कुछ अच्छा लगता है हसने का हमारा मन कर रात को नींद भी अच्छे आती हैं और सुबह तरोता जा उड़ते हैं हमें आलश भी नहीं होता हैं दादा जी ने किसको शाबाशी दी दादा जी ने खुशी और अन्नो को शाबाशी दे थी अगला प्रसने दस्वा इसमें आपको अर्थ बताना है संततिकार्थ क्या होता ह संततिकार्थ होता है संतान संततिकार्थ क्या होता है संतान होता है फिर ग्यारवे प्रस में आपको अरिक्तिस्तान की पूरती करनी है हम भारत के खेलते शेरों की संतान से वो कवित आपको याद होगी हम भारत के बरत खेलते शेरों की संतान से तो यह वला आपको लाइन ल रिभए बड़े गर्व की बात है फिर आपको मिलान कर लेना है शब् phospho के सामने नहीं इनको खंडो से मिलान करना है संपतिका मतलब होता है संपति का मीनत का मback की अधिति करना और मेहनत का मतलब होता है परिस्रम करना, कठोर परिस्रम करना खुश्बू का मतलब होता है सुगंद और फूल का मतलब होता है सुमन ये इनके प्रेवाची भी है न ये और अगनी का मतलब होता है आग ये आग इनकी अगनी का प्रेवाची है ये एक जिसे अर्थ वाले शब्दे इनको मिलान करना है अगला प्रसंद देखो नई रोसनी से क्या तात्परी है तो नई रोसनी से तात्परी है समाजिक बदलाव लाने से इसका पतलब ये है कि जाती पांती के बंजनों को समाप्ट करके आपसी मेल जोल वाले सुकत वह विशे से तात्परी है नेक्स्ट क्यूशन आपके चौदा नमर क्यूशन रमेस बुद्धिमान लड़का है इसमें आपको विशेशन बताना है तो जो शब्द संग्या और सारों नाम की विशेशन बताते हैं उनको विशेशन करते है तो इसमें इस लड़के की विशेशन है कि वो बुद्धिमान है तो यहां पे इसकी विशेशन क्या हो जाएगी बुद्धिमान विशेशन हो जाएगा ठीक है बुद्धिमान इसका उत्र होगा फिर आपको महावरे का आर्थ उसका वाक्य में प्रियोग करना है आँख दिखाना इसका मतलब क्या है डराना किसको का आँख दिखाने मतलब डराना रोहन के आइसक्री मांगने पर उसकी मम्मी ने आँख दिखा है इसका मतलब उसको डराया था एक मुहावरे का अर्थ आप जी और कमेंट करके बताना 9211 होना इसका एकतबको अर्थ और मुहावरे का वापस आया देख राहुल फूला नसमाया यह उसको बहुत खुशी हुई कान काटना मुहन का चोटा भाई बातों में सब के कान काटता हैं फिर आपको तीन तीन शब्द बनाने अनुपसर्ग लगा के तो यह जाएगा अनुपलस सासन अनुपसर्ग हो जाएगा अनुपलस मान तो सब्द के आगे लगा कर आपको उपसर्ग बताना है फिर आपको वचन बजलना है जैसे बासा का क्या हो जाएगा बासाएं हो जाएगा मचली का मचलियां हो जाएगा और सवारी का क्या हो जाएगा सवारियां हो जाएगा यह बड़ी ए के मातरा है जब इस बहुत बना देगा दवाईयां की कस परकार से आपको इसीप शाप को बोजन बताना है रातपा बात नहें पेछ गसे दो नहीं मस बनाने दारते पीछे लगा कर तो तिन नए सब्ंद बनाने अमान प्लस दार तो यह देगा इमान दार और चोकी प्लस दार का हुजएगा चोकी दार जम्मी प्लस दार का होजएगा जम्मी दार इस परकार से दार परती लगा कि तीन नए शबदा आपको बना लेने हैं फिर अथारओ 59 गुष्ण एक आपको कहाने लिखनी है दो तिन कहाने देंगी इनमें से कोई आपको एक लिखनी है खरगोस और चुहा वाली लिख सकते हो शेर और हिरन वाली लिख सकते हो सोने के अंड़ा देने वाली मुर्गी के बारे में कहानी है वो वाली लिख सकते हो तो हम आपको खरगोस और चुहे वाली कहानी सुना देते हैं तो खरगोस और चुहा वाली कहानी है एक बार एक गने जंगल में बहुत बड़े से जानवर रहते थे और वे आपस में ज़ड़ते ही रहते थे एक दिन उन्हें निशे किया कि हम अपना जो राजा है वो चुनना चाहिए इस बात को सभी राजा बनाने को तयार हो गए तब ही एक लोमडी वहाँ पर आई और उसने शोर का कारण पूछा तो शोर का कारण बताने के बाद सभी ने उस लोमडी को अपना राजा चुन लिया और दूसरे दिने जो खरगोस और चुहा बिल को लेकर आपस में जगरने लगे वे न्याय के लिए लोमडी राजा के पास गए और दोनों ने अपनी व्यता है जो अपने राजा को सुनाई लेकिन लोमडी राजा ने कहा कि अब मैं बुड़ी हो गई हूँ इसलिए कम सुनाई देता है तुम दोनों अपनी बात आपस में आकर कहो तो जैसे ही दोनों वे दोनों लॉमणी राजा के पास गये लॉमणी राजा ने उन दोनों को बारे बारे से पकड़ पकड़ कर मारकर खा लिया यह उस खरगोस और लॉमणी चुढ़ की कहानी है और आपको एक बोखी लोमनी वाली जो कहानी वो भी याद करनी है अंगूर खटे हैं और एक प्यासा कवा वाली कहाने भी याद करनी है तो ये भी दोनों आप अच्छे प्रकार से याद करनी है फिर आपके प्रातना पत्र आएगा छुट्टी के लिए प्रातना पत्र लिख राज की बालिक काउच माद्मिक विद्याले या प्राथमिक विद्याले राजनपूर यहां पर लिखेंगे प्राथमिक विद्याले राजनपूर और फिर लिखेंगे विशय विशय तीन दिन का अवकास के लिए प्राथना पत्र और फिर लिखेंगे महोदे सावने निवद कि पंद्रे अपरेल 2023 दढ़ने होना यह हemos है इस कारण में अपने दिनांग इतनी तरह से तारी में विदाले में नहीं है सकता हूं या विदाले आने में समर्थ हूं yr आपसे अतह आपसे निवेदन है कि मुझे तीन दिनों का उकास देने की करपा करें आपकी आग्याकारी शिश्या वसंथ देंके यह नाम आपको कि दे रखा है सब पर में तो ही नाम लिखना है और अपनी कक्षा लिखनी और यहां पर दिनांग डाल देने और दन्यवाद लि करके आपका अपना नाम मुझे कमेंड करके जरूर बताना है फिर आपके अगला प्रस्न है बीस्वा वर्ग पहली में अक्षरों की साहिता से साहिता से प्रस्न पुछे गए इनके उत्तर लिखने पहला है आपके मत दाता मत दाता मत देने वाला मत देने और करते हैं मत दा ना दिखे दूसरा प्रस ने जीव पानी में रहने वाले जीव को नाम बताने तो यह आपके मचली हो जाए यह मचली यह मत दाता इस प्रकार से आपको यह पहली से प्रसम बनाने पीता जी के पीता जी क्या कहलते हैं तो पीता जी के पीता जी कहलते हैं दादा जी क्या कहलते मेदान या मेरे गाओं के मेले पर लिखो किसी एप के उपर आपको निबन लिखना है और मेरे वीडियाले पर भी आपको निबन आ सकता है तो मेरे वीडियाले मेरा प्यारा वीडियाले मेरा अधर्स वीडियाले इसके उपर आपको निबन तयार कर लेना है पर आपके अग्ला परत वहाँ चलते समय क्यक्जावधारी रखनी चाहिए कोई चार बताइए तो डोपिया वहाँ चलते समय हमेशह हेल्मेट पहनना चाहिए चो राहे पर लाल बत्ति होने पर रूपना चाहिए और होरन का उनाशेK पर्योग नहीं करना चाहिए और क्या बताइंगे सड़क पर हमेशा बाई और ही वहन चलना चाहिए फिर आपके स्वस्ता समंदी महत्पून स्वस्ता महत्पून क्यों है चार कारण बताने तो स्वस्ता न रखने इसे अनेक बीमारिया फ्यलती है खादी पदाद भी दूसीत हो जाता है स्वस्ता के बाव में स्वास पर परतिकूल पर बाव बढ़ता है हमारा स्रीर बीमारियों से लड़ने में समर्थ हो जाता है तो यह आपका पूरा पेपर था ऐसे मैं दो तिन पेपर और डालूँगा आपके आपके आपको फाइदा मिलेगा चैनल को सब्सक्राइब करें ना इसकी पीडिया एप के उपर मिल जाएगी एप का लिंक के निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हैं आज के जो इंग्लिस के पेपर यंगी जो 13 अतारी को आपको इंग्लिस का पेपर रहता उसमें कौन-कौन से पुछे गए थे मुझे कमेंट करके जरूर बताना और यह हिंदी का पेपर आपके और भी आगे गनित के और प्रियावरन के पेपर आएंगे आप चैनल को सब्स वाटसब गुरूप का जो लिंक हैं वो भी आपके नीचे डिस्क्रिप्सिंबॉक्स में दे रहे हैं और जल्दी मिलेंगे एक नए पेपर के साथ में तब तक जैहिन जै बारत